Good morning everyone, welcome to daily current affairs. हमारी पहली न्यूज़ है annual status of education report. तो annual status of education report जो है वो रिलीज़ किया गया और जो सर्वे है इसका वो कंडक्ट किया गया था एनजीओ प्रथम के द्वारा। और इस रिपोर्ट का कहना यह है कि पैंडमिक के टाइम में जो ग्रामीण क्षेत्र के जो बच्चे हैं उन्होंने बहुत कम संख्या में, अ, स्कूल में जो है एडमिशन लिया है और करीब करीब ये संख्या जो है वो दुगनी ड्रॉप हो चुकी है। और देखा जाए तो गवर्नमेंट स्कूल जो सरकारी स्कूल्स वगैरह हैं वहाँ हमें एडमिशन में इंक्रीज़ देखने को मिलता है, लेकिन वहीं जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ पे हमें एडमिशन्स में एक डिक्रीज़ देखने को मिला है। ठीक है, तो 2018 में देखेंगे तो गवर्नमेंट स्कूल में करीब करीब 64.3% का एडमिशन हमें स्पाइक देखने को मिला था, लेकिन वहीं, अ, 2021 में जो है ये बढ़ के हो गया 70.3%। तो 2018 में 64.3 था और 2021 में ये 70.3% हो गया। वहीं अगर हम प्राइवेट स्कूल्स की बात करें तो यहाँ पे जो एनरोलमेंट है ये हमें एक तरह से डाउन दिखा है, क्योंकि, अ, यहाँ पे जो 2018 में, अ, एडमिशन का परसेंटेज था वो 32.5% था, वहीं ये 2021 में 24.4% पे गिर गया। तो कहीं ना कहीं, अ, जो सरकारी स्कूल्स हैं वहाँ हमें ज़्यादा बच्चों के एडमो-, एडमिशन जो है वो होते हुए दिख रहे हैं और वहीं जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ एडमिशन में हमें एक, एक गिरावट देखने को मिली है। अब देखिए इसमें रीज़न भी बताया गया है कि किस कारण की वजह से ये जो एक, अ, शिफ्ट है ये चीज़ देखने को मिल रहा है। तो क्योंकि जैसे फाइनेंशियल स्टेट्स कोविड नाइन्टीन के टाइम में जो हैं जो भी अफोर्डेबल जो प्राइवेट स्कूल्स थे तो वो कहीं ना कहीं बंद हो गए थे कुछ स्कूल्स। उसके अलावा जो माइग्रेंट्स वर्कर्स थे वो, अ, वापस जो है अपने गांव चले गए थे, तो वहाँ पे जो है बच्चों का एडमिशन वहीं, वहीं हो गया। तो इसी वजह से ये शिफ्ट हमको देखने को मिलता है, ये रीज़न इस रिपोर्ट के द्वारा बताया गया है। और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने स्कूल अटेंड नहीं किया, करीब करीब 1/3 बच्चे ऐसे थे क्लास फर्स्ट और सेकंड के जि-, जिन्होंने इस टाइम में, इस पीरियड में जो है स्कूल ही भी अटेंड नहीं किया। उसके अलावा हम देखेंगे तो जो भी लर्निंग सोर्सेज वगैरह हैं उस टाइम हर जगह ऑनलाइन टीचिंग क्लासेस चल रही थी, तो वहाँ भी जो है सभी को रिसोर्स अवेलेबल नहीं थी, सभी के पास मोबाइल नहीं था, सभी के पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं था। ठीक है, तो 92% ऑफ चिल्ड्रन जो है, अ, had text book of their grade, only 1/3 of them had access to any other learning resource and support. तो देखिए करीब करीब 92% बच्चों के पास बुक तो थी लेकिन कोई रिसोर्स नहीं था कि वो पढ़ाई कर सकें, जैसे क्योंकि उन, या तो उनके घर में मोबाइल नहीं था या तो इंटरनेट था, इंटरनेट नहीं था। तो कहीं ना कहीं इसी की वजह से हमें, अ, ये देखने को मिलता है कि इंटरनेट ना होने की वजह से या मोबाइल की सुविधा ना होने की वजह से बच्चे जो है वो एक ऑनलाइन टीचिंग को वो अवेल नहीं कर पाए, वहाँ, अ, वो पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पाई। लिमिटेड स्मार्टफोन अवेलेबिलिटी, और जो स्मार्टफोन अगर अवेलेबल भी था तो मान लीजिए अगर एक घर में अगर तीन बच्चे हैं तो एक ही स्मार्टफोन था, तो इसीलिए पढ़ने में दिक्कत होती थी। तो लोगों के पास जो है स्मार्टफोन अवेलेबिलिटी कम थी, एक घर में एक ही मोबाइल हुआ करता था या दो ही मोबाइल हुआ करता, मीन्स बहुत ऐसे कम कम ही घर थे जहाँ पे मोबाइल अवेलेबल थे। Online learning was restricted to a quarter of students, और कुछ ही स्टूडेंट्स के लिए जो है ये ऑनलाइन एजुकेशन अवेलेबल था। अब जैसे बात करें केरला में, तो केरला में ऑनलाइन एजुकेशन का जो फ़ायदा है करीब करीब 91% बच्चों ने उठाया है, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश में यही हमें 80% देखने को मिलता है। वहीं बिहार और वेस्ट बंगाल में देखेंगे तो बिहार में 10% और वेस्ट बंगाल में 13%, तो यहाँ बहुत हमें कमी देखने को मिली है। और केरला और हिमाचल प्रदेश में जो है, केरला में 91% बच्चे जो है ऑनलाइन एजुकेशन ले पाए। उसी तरह हिमाचल प्रदेश में करीब करीब 80% बच्चे जो है वो ऑनलाइन एजुकेशन ले पाए। लेकिन वहीं हमें एक डाउनग्रेड देखने को मिलता है बिहार और वेस्ट बंगाल में। बिहार में हमें 10% सिर्फ देखने को मिला है और वेस्ट बंगाल में सिर्फ 13% देखने को मिला है। वहीं बात करें प्राइवेट ट्यूशन्स वगैरह की, तो प्राइवेट ट्यूशन में जो है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम में हमें एक बढ़ोतरी देखने को मिली है। करीब करीब 40% जो स्कूल चिल्ड्रंस थे वो प्राइवेट ट्यूशन को मीन्स अवेल कर रहे थे। वहीं हमें ये चीज़ 2018 में सिर्फ 30% देखने को मिली है और इस साल जो है वो करीब करीब 40% 2020 के टाइम में हमें 40% देखने को मिला है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये 10% का इंक्रीज़ है 2018 से 2020 के बीच में। अब देखिए कुछ सजेशंस दिए गए हैं कि अगर मीन्स ऑनलाइन जो भी क्लासेस वगैरह हैं उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, तो जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह हैं और तो गवर्नमेंट जो स्कूल्स हैं उन उसको और डेवलपमेंट की आवश्यकता है। उसके अलावा जो टीचर्स हैं उनको इक्विप्ड किया जाए, कुछ जो भी नेसेसरी रिसोर्सेज हैं उनको वो चीज़ प्रोवाइड की जाए ताकि वो मीन्स अच्छे से जो है बच्चों के एजुकेशन पे ध्यान दे सकें। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक स्मार्टफोन और एक इंटरनेट कनेक्टिविटी की आवश्यकता है अवेल करवाने की, ताकि जो बच्चे हैं वो अगर ऐसी कभी सिचुएशन क्रिएट होती है तो उस सिचुएशन में भी जो एजुकेशन का फ़्लो है वो बना रहे, रुके ना। अब बात करते हैं सब्ज बुर्ज की। तो सब्ज बुर्ज देखिए ये one of the Delhi's earliest Mughal era का मॉन्यूमेंट है, ठीक है। तो इसको रिसेंटली जो है एएसआई के द्वारा जो है, जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, तो उसके द्वारा इसको फिर से रिस्टोर किया गया है और इसमें करीब करीब 4 साल लग गए। तो उसमें रिस्टोर करने में जो है ट्रेडिशनल मटेरियल्स वगैरह का यूज़ किया गया है। उसके अलावा जो बिल्डिंग क्राफ्ट टेक्निक है उसका भी यूज़ किया गया है। तो उसको यूज़ करके एएसआई के द्वारा जो है इसको रिस्टोर कर लिया गया है वापस से। देखिए एक ये जो है ये एक ऑक्टागोनल टॉम्ब है, ठीक है। और सब्ज बुर्ज एक ऑक्टागोनल मीन्स ये 8 साइडेड, इसमें 8 डायरेक्शंस में ऐसे बना हुआ है, 8 साइडेड में है। और ये जो हुमायूं टॉम्ब है उसके बगल में है नई दिल्ली में। और कुछ मुग़ल हिस्टोरियंस का ये कहना है कि सब्ज बुर्ज जो है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया था जो फ़हीम खान था उसके लिए, ठीक है। तो फ़हीम खान की मृत्यु 1626 एडी में बताई जाती है। और फ़हीम खान एक अटेंडेंट था जो कि अब्दुल रहीम खान का अटेंडेंट था ये फ़हीम खान। और फोर्थ मुग़ल एम्परर जो थे जहांगीर, उनके टाइम की ये बात है। और कुछ हिस्टोरियंस का ये भी कहना है कि सब्ज बुर्ज को जो है पंद्रह तीस और चालीस के आसपास बनाया गया था। तो पंद्रह सौ तीस चालीस के आसपास कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं और कुछ मुग़ल हिस्टोरियंस का ये कहना है कि इसको फ़हीम खान के लिए बनवाया गया था सोलह सौ छब्बीस में। तो देखिए जो रिनोवेशन का कार्य है वो एस ए एस आई के द्वारा किया गया, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। और इसको सब्ज बुर्ज को जो है वो हम नीली छतरी के नाम से भी जानते हैं। It is of immense significance due to the ceiling of double dome structure. तो जो यहाँ हमें स्ट्रक्चर देखने को मिलता है वो डबल डोम स्ट्रक्चर है। तो यही स्ट्रक्चर हमें सेम ताजमहल में देखने को मिलता है। मीन्स जैसे एक ऊपर जो ए, एक डोम है वो तो डोम रहेगा ही, पहला डोम हो गया, और उसी के नीचे जो है हमें एक दूसरा डोम भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया डबल डोम स्ट्रक्चर। एक डोम तो जो सबसे ऊपर वाला है ये फर्स्ट डोम हो गया, और उसके नीचे भी एक डोम देखने को मिलेगा ताकि अगर कोई यहाँ नीचे से देखे तो उसको ज़्यादा ये ऊंचाई में पे ना दिखाई दे, ठीक है। तो इसीलिए एक डोम यहाँ भी रहता है। तो जो सब्ज बुर्ज का जो स्ट्रक्चर है वो डबल डोम शेप का स्ट्रक्चर है, जैसे ताजमहल में जो स्ट्रक्चर है वो भी डबल डोम शेप का है। और इसमें जो पेंटिंग वगैरह किया गया वो प्योर गोल्ड और लैपिस से किया गया है। और ये one of the earliest surviving painted ceiling है अभी तक इंडिया में। नेक्स्ट न्यूज़ हम देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी वर्ल्ड बैंक के स्टार प्रोजेक्ट से। तो स्टार का यहाँ फुल फॉर्म है strengthening teaching learning and results for states programme, STAR programme. और ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मीन्स सेंटर के द्वारा जो है इसमें फंडिंग दिया जाएगा। बात करते हैं किस मिनिस्ट्री के अंडर आएगा, तो ये आएगा department of school education and literacy, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर ये आएगा। इसका ऑब्जेक्टिव है कि इम्प्रूव किया सके एक quality and governance of school education. तो जो छः इंडियन स्टेट्स हैं उनमें जैसे हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान में हम एक एजुकेशन में की क्वालिटी जो है और उसको और अच्छे इम्प्रूव कर सकें और बेहतर बना सकें। तो इस चीज़ के लिए ये प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट किया गया है। इसमें आप देखेंगे तो ये करीब करीब इससे करीब करीब 250 मिलियन स्टूडेंट्स को इससे फ़ायदा होगा, जिनकी उम्र जो है वो छः से सत्रह साल के बीच में है। और करीब करीब 1.5 मिलियन स्कूल जो हैं इस प्रोग्राम के अंडर में बेनिफिटेड होंगे और 10 मिलियन टीचर्स को भी इससे बेनिफिट मिलेगा। अब देखते हैं कि और क्या रिफॉर्म इनिशिएटिव लिए गए हैं इस प्रोजेक्ट के अंडर में। तो ये जो प्रोजेक्ट है वो मेनली फोकस करता है on direct delivery of education services by providing customise local level solution. तो एक तरह से एक मीन्स आपको लो, लोकल लेवल पे एक uh, अच्छी से एजुकेशन प्रोवाइड करने का जो इसका मेन मोटिव है वो है। उसके अलावा addressing demand for stakeholders specially parents for greater accountability. उसके अलावा uh, जो पेरेंट्स हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी को और इम्प्रूव करने की बात करता है ताकि वो अपने जो उनके बच्चे हैं उस पर वो स्पेशल अटेंशन दे सकें, जो भी वल्नरेबल सेक्शंस वगैरह हैं उनके लिए। और जो टीचर्स हैं वो इक्विप्ड हों ताकि वो भी इस ट्रांसफॉर्मेशन का को मैनेज वगैरह कर सकें। और उसके अलावा recognising the teachers are central to achieving better learning outcomes. उसके अलावा ऐसे टीचर्स को रिकॉग्नाइज़ किया जा सके जो बेटर लर्निंग आउटकम जो है वो लेके आ सकें। Investing more in developing Indian human capital, और ताकि इंडियन ह्यूमन कैपिटल में और इन्वेस्ट किया जा सके। Needs by strengthening foundation learning for children. तो जो मीन्स जो एक बच्चों के जो लर्निंग का आउटकम है उसको और बढ़ाया जा सके, उसके अलावा उसको एक तरीके से और ईजी बनाया जा सके। तो ये थी। उसके अलावा देखते हैं तो यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है। तो यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि वो मोबाइल सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे करीब करीब सात हज़ार गाँव में। तो ऐसे गांव जो कि जहाँ मोबाइल सर्विसेज अवेलेबल नहीं थी, फोर जी कनेक्शन वगैरह अवेलेबल नहीं थे, तो वहाँ पे यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड के थ्रू जो है यहाँ पे मोबाइल सर्विसेज अवेलेबल करवाई जाएंगी। तो बात करते हैं पहले यूनिवर्सल सर्विस क्या होती है। तो यूनिवर्सल सर्विस का मतलब होता है कि आपके पास एक फ़ोन हो जो कि एक अफोर्डेबल फ़ोन सर्विस आपको मिले अपने घर पे। तो आपके घर पे एक मीन्स फ़ोन हो जहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन हो और वो आपको एक, एक तरह से अफोर्डेबल प्राइस पे मिले, वो यूनिवर्सल सर्विस है। इसका मतलब कि providing telecommunication service with access to a defined minimum service specified quality to all users everywhere at an affordable price. Means आपको ये सर्विस जो है मोबाइल की सर्विस दी जा रही है एक अफोर्डेबल प्राइस पे, सस्ते से सस्ते दाम पे आपको मोबाइल की सर्विस, इंटरनेट की सर्विस जो है वो आपको अवेलेबल हो सके। देखिए 1837 में the concept was rolled on by Rowland Hill. तो रोलैंड हिल के द्वारा जो है ये यूनिवर्सल सर्विस का कॉन्सेप्ट ले आया गया था, जो कि एक ब्रिटिश एजुकेटर थे और एक टैक्स रिफॉर्मर थे, which include uniform rate across the UK and prepared by sending via postal stamps. तो इन्हीं के द्वारा जो है 1837 में रोलैंड हिल के द्वारा ये कॉन्सेप्ट यूनिवर्सल सर्विस का ले आया गया था। अब बात करते हैं यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड की। तो ये फंड जो है ये लाया गया, फॉर्म किया गया इसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा, ठीक है। तो ये इस्टेब्लिश किया गया था 2002 में और इंडियन टेलीग्राफ अमेंडमेंट एक्ट के अंदर में जो है उसको अमेंड करके, इंडियन टेलीग्राफ एक्ट को अमेंड करके ये, ये यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड जो है वो इस्टेब्लिश किया गया था। देखिए इसका एम है कि फाइनेंशियल जो सपोर्ट है वो प्रोवाइड किया सके of telecom services in commercially unavailable rural and remote areas of the country, ठीक है। तो ताकि मीन्स जो भी इंटरनेट कनेक्टिविटी है या जो फोर जी कनेक्शंस वगैरह हैं वो भी जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ भी एक फाइनेंशियल सपोर्ट जो है दिया जा सके। जो भी इंटरनेट यूज़ करने के लिए जहाँ पे इंटरनेट अवेलेबल नहीं है तो वहाँ के लोगों को सरकार जो है कुछ अमाउंट में पैसे देगी ताकि वो इस फैसिलिटी को अवेल कर सकें, ठीक। अब बात करते हैं एक यूनिवर्सल जो ये फंड होगा, सर्विस ऑब्लिगेशन फंड, ये एक अटैच्ड ऑफिस होगा अंडर डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम, ठीक है। ये डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम के अंदर ही एक अटैच्ड ऑफिस होगा और इसके जो हेड होंगे वो एक एडमिनिस्ट्रेटर इसके हेड होंगे और उस एडमिनिस्ट्रेटर की जो अपॉइंटमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी वो केंद्र सरकार के द्वारा उसकी अपॉइंटमेंट की जाएगी।
बात करते हैं क्या स्कोप है यूएसओएफ का। तो यूएसओएफ जो है स्टैब्लिश किया गया है। इसका मेन जो फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव है उसका ये है कि जो बेसिक टेलीकॉम सर्विसेज हैं तो वो ग्रामीण इलाकों में जो है रिमोट एरियाज़ में वो एक सस्ते दाम पे और एक रीजनेबल प्राइस पे, अफोर्डेबल प्राइस पे वो चीज़ अवेलेबल करवाए सके लोगों को, ठीक है। तो अब इसका देखिए, इसका स्कोप जो है और बढ़ा दिया गया है। और अब यहाँ पे बात किया जा रहा है सब्सिडी प्रोवाइड करने की, ठीक है। तो अब यहाँ सरकार के द्वारा जो एक सब्सिडी सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा और जिससे जो भी टेलीकॉम सर्विसेज हैं वो लोग लोगों तक आसानी से पहुँचे और ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी हो गई या जो भी मोबाइल सर्विसेज हैं and the creation of infrastructure in rural and remote area, जिससे कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है वो ग्रामीण इलाकों में और रिमोट इलाकों में जो है और इम्प्रूव किया जा सके। तो एक सरकार जो है यहाँ पे एक सब्सिडी दे रही है कुछ लोगों को, जिससे टेलीकॉम सर्विसेज जो हैं या ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी जो है वो और इम्प्रूव किया जा सकेगा। बात करते हैं कि फंडिंग कौन करता है। तो फंडिंग देखिए यहाँ पे जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, तो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स जो है वो अपने एड जो उनका रेवेन्यू होता है एड्रेस ग्रॉस रेवेन्यू एजीआर, तो जो उनका एजीआर है वो अपने एजीआर का पाँच परसेंट इस फंड में देंगे, ठीक है। मीन्स मान लीजिए इनका सौ एजीआर है तो ये इसमें से कम से कम पाँच रुपये जो है वो यूएसओएफ फंड में देंगे। जो भी टेलीकॉम सर्विसेज प्रोवाइडर्स हैं ये सभी ऐसा करेंगे, तो इसकी फंडिंग इसी से आएगी। और नॉन लैप्सेबल फंड इसलिए है क्योंकि जो भी टेलीकॉम सर्विसेज है उनको पाँच परसेंट जो भी उनका एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू है वो उनका पाँच परसेंट इसमें देंगे ही देंगे। तो ये एक जो फंड ऐसा है ये लैप्स नहीं कर सकता। और जो भी अमाउंट इकट्ठा होगा इस एक तरह से टैक्स समझ सकते हैं, जो भी टैक्स से ये अमाउंट इकट्ठा होगा ये इसको क्रेडिट किया जाएगा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में, ठीक है। तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में उस अमाउंट को स्टोर किया जाएगा और ये फंड जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का जो ये पैसा है यूएसओएफ का, वो ये बाद में जब पार्लियामेंट रजामंदी देगी, पार्लियामेंट के मीन्स पूछने के बाद जो है इस फंड को रिलीज़ किया जाएगा। बात करते हैं लंगटंग प्रोजेक्ट की, तो ये नेपाल का पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो कि एक ग्लेशियल लेक से जो है हम यहाँ पे एनर्जी जनरेट कर रहे हैं। तो बात करते हैं Langtang micro hydro electricity project, ये नेपाल का देखिए ये पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है फ्रॉम ए ग्लेशियल लेक, ठीक है। तो ये करीब करीब जो है 2015 का जो अर्थक्वेक आया था तो उसी के बाद से ये बनाना स्टार्ट किया गया with the help of Hong Kong based Kadoorie charitable foundation. तो ये हांगकांग का चैरिटेबल फाउंडेशन है कदूरी चैरिटेबल फाउंडेशन, तो इसी के हेल्प से जो है ये प्रोजेक्ट ये बनाया गया है। तो यहाँ देख सकते हैं ये लांगटंग का रीजन है, ये लांगटंग ग्लेशियर आपको देखने को मिलेगा और ये है पावर हाउस का लोकेशन, ये पावर हाउस है और ये क्यांजिन गांव है जहाँ पे ये पावर हाउस जो है वो बिजली सप्लाई करेगा। अब देखिए यहाँ पे एक पाइप के थ्रू जो है अ, अ, पानी जो है निकाला जाएगा और उससे करीब करीब हंड्रेड किलोवाट की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाएगा। और इसके पास इतनी क्षमता है कि ये 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी दे सकता है करीब करीब 120 घरों में। और उसके अलावा जो भी टूरिस्ट लॉज वगैरह वहाँ पे हैं क्यांजिन और लांगतांग में, तो उस इलाके में जो घर हैं उनको 24 घंटे बिजली प्रोवाइड करने की क्षमता इसके पास है।
और ये प्रोजेक्ट अपने आप में ये पहला ऐसा है कि जो कि एक पूरे के पूरे विलेज को ये पावर कर रहा है। और उसके अलावा ये भी प्रॉमिस किया जा रहा है कि जो अदर रिमोट हिमालयन वैलीज़ हैं वहाँ पे भी बिजली पहुँचाई जाएगी और इसको एक्सपेंड किया जाएगा। और जो भी टूरिज़्म डिपेंडेंट जो फैमिलीज़ हैं, मीन्स जो भी वहाँ पे फैमिलीज़ रहती हैं जो, जो जिनका खर्चा जो है टूरिज़्म से चलता है, तो उनको भी यहाँ इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने की बात हो रही है। अगली न्यूज़ है हमारी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट से। तो देखिए एक स्पेशल बेंच सुप्रीम कोर्ट की जिसको लीड कर रहे थे हमारे chief justice of India N V Ramana, तो इनके द्वारा जो है ये देखा गया कि यूएपीए के अंदर जो त्रिपुरा पुलिस है वो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट के अंदर दो लॉयर्स को और एक जर्नलिस्ट को बुक कर देती है। तो सुप्रीम कोर्ट इनको एक तरह से प्रोटेक्ट करती है। अब बात करते हैं कि इशू क्या है यहाँ पे। तो इशू ये है कि जो रिपोर्टर थे तो उनके द्वारा जो है एक ट्वीट किया गया था कि त्रिपुरा इज़ बर्निंग, और ये जो लॉयर थे इनके द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज़ की गई थी targeted politics violence against Muslim minorities in state, और ये कहा गया था कि जो त्रिपुरा स्टेट है वो जो मुस्लिम माइनॉरिटीज़ हैं उनके अगेंस्ट जो है ये पॉलिटिकल वायलेंस टारगेट कर रहा है। तो इसी के लिए जो है इन तीनों लोगों के ऊपर एक एफआईआर कर दी गई थी त्रिपुरा पुलिस के द्वारा। तो यहाँ पे कंसर्न ये है कि जो पेटिशनर्स हैं उनका ये कहना है कि हम तो सिर्फ अपने जो विचार हैं वो अपने लोगों तक हम पब्लिक डोमेन में पहुँचाना चाहते थे, ठीक है। तो लेकिन हम, हम हमारे पास भाई ये राइट भी है, लेकिन हमें जो है बुक कर दिया गया यूएपीए एक्ट के अंदर। तो पहले बात कर लेते हैं यूएपीए एक्ट की। तो देखिए यूएपीए एक्ट जो है 1967 में ये लॉ जो है पास किया गया था और इसका एम है at effective prevention of unlawful activities, जो, जो भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ हैं उसके अगेंस्ट ये वर्क करता है। और ये एक्ट असाइन करता है absolute power to the central government. ये केंद्र सरकार को एक एब्सोल्यूट पावर देता है जिससे जो केंद्र सरकार है वो मीन्स एक ऑफिशियल गैजेट के थ्रू जो है वो किसी को भी यूएपीए के अंदर जो है बुक करवा सकती है या कर सकती है। तो जो हाईएस्ट पनिशमेंट है यूएपीए के अंडर में वो डेथ पेनाल्टी और इम्प्रिजनमेंट है। मीन्स आपको मृत्युदंड की भी सज़ा हो सकती है या आपको कारावास की भी सज़ा दी जा सकती है, इम्प्रिजनमेंट की सज़ा, लाइफ इम्प्रिजनमेंट है यहाँ पे, ठीक है। तो आजीवन कारावास की भी सज़ा हो सकती है। तो ये, ये दो पनिशमेंट जो है वो हाईएस्ट पनिशमेंट्स हैं यूएपीए के अंडर में। तो देखिए यूएपीए जो है वो इंडियन और फॉरेन जो फॉरेन नेशनल है, विदेशी हैं, ये उन दोनों लोगों को चार्ज किया, चाहे वो भारतीय हों चाहे वो विदेश के हों, उसे कोई मतलब नहीं है। यूएपीए जो है वो दोनों के ऊपर चार्ज लगाया जा सकता है और ये जो चीज़ होगा वो एप्लीकेबल होगा सेम मैनर में। If crime is committed in a foreign, चाहे वो देखिए कोई वो क्राइम कोई फॉरेन लैंड में किया गया हो, ठीक है, या इंडिया में किया गया हो, तो वो एप्लीकेबल होगा जो भी क्राइम कर रहा है, ठीक है। तो चाहे वो बाहर जाके क्राइम करे चाहे यहाँ पे क्राइम करे, तो ये दोनों पे लगाया सकता है।
मीन्स कहने का ये मतलब है कि जो घटना स्थल होगा, घटना स्थल अगर फॉरेन का है, ठीक है, तो अगर घटना स्थल फॉरेन का है उसके बाद भी आप पे यूएपीए लग जाएगा। ऐसा इसलिए किया गया, जैसे मान लीजिए ऑनलाइन अगर कोई, अ, कोई कुछ पोस्ट करता है या कुछ और टिप्पणी करता है गलत, तो ताकि उस पर भी ये चार्ज लगाया जा सके, इसीलिए ये जो इसमें एक, अ, प्रोविज़न है वो एडेड है। अब देखिए यूएपीए के अंडर में जो भी इस इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसी होगी, जो विवेचना कर रही है, जो जांच कर रही है, वो चार्जशीट फाइल कर सकती है 180 दिन के अंदर, ठीक है। अगर मान लीजिए, अ, जो अरेस्ट हो गया अगर मुलजिम, तो 180 दिन के अंदर जो है चार्जशीट जो है यहाँ फाइल की जा सकती है। और उसके अलावा ये जो ड्यूरेशन है उसको बढ़ाया जा सकता है कोर्ट के द्वारा, तो कोर्ट, अ, अगर सहमत है तो इस ड्यूरेशन को और भी बढ़ाया जा सकता है। अब बात करते हैं कि 2019 में इसमें क्या अमेंडमेंट किया गया था। तो 2019 में यहाँ इसमें ये अमेंड किया गया, कुछ इसको और इस एक्ट को और एम्पावर किया गया। और यहाँ ये ये कहा गया कि जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, एनआईए है, उसके जो डायरेक्टर जनरल होंगे वो यहाँ पे अप्रूवल दे सकते हैं, ताकि जो भी, अ, गिल्टी है, जो भी यहाँ पे जिसके खिलाफ विवेचना हो रही है, जिसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, तो उसके प्रॉपर्टी को यहाँ पे सीज़ किया जा सके। तो ये एक्ट जो है यहाँ पे अमेंडमेंट करके 2019 में एनआईए के जो डायरेक्टर जनरल हैं उनको ये पावर दी गई कि वो किसी भी प्रॉपर्टी को सीज़ कर सकते हैं, ठीक है, अगर जो भी इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड है। उसके अलावा ये एक्ट एम्पावर करता है जो मीन्स पहले क्या होता था कि इसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो सिर्फ डीएसपी या जिसको एसीपी बोलते हैं और उसके ऊपर रैंक का अधिकारी जो है वही जांच कर सकता है। लेकिन बाद में अमेंडमेंट में ये कहा गया कि एक इंस्पेक्टर रैंक का भी जो, जो अधिकारी है वो एक इंस्पेक्टर रैंक का भी होगा, तो वो इसकी विवेचना जो है, इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो कर सकता है। उसके अलावा इसमें एक प्रोविज़न ये इंक्लूड किया गया कि, अ, कैसे हम, अ, डेजिग्नेट करेंगे एक टेररिस्ट को, ठीक है, तो कैसे किसी इंडिविजुअल को टेररिस्ट घोषित किया जाएगा, इसमें भी एक प्रोविज़न इसमें ऐड किया गया था 2019 में। अब बात करते हैं क्या इशू हैं। तो इशूज़ ये हैं कि देखिए यूपी, यूएपीए को जो है क्रिटिसाइज़ किया जाता है सिविल सोसाइटी के द्वारा, ये कह के कि ये अनएथिकल है। उसके अलावा ये कॉन्स्टिट्यूशन की जो हमारी फ्रीडम है, जो हमारे संविधान की जो फ्रीडम है, उसको एक तरह से ये कहीं ना कहीं कम करने की कोशिश करता है। उसके बाद ये रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है, फेयर ट्रायल जो है उसके अगेंस्ट है, तो इन बातों को लेकर के इसका क्रिटिसिज्म भी है। अब देखिए दिल्ली हाई कोर्ट, अ, जो है वो यूएपीए के कॉन्टोर्स को डिफाइन करता है। देखिए दो हज़ार, दो हज़ार जून दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ कि एक जजमेंट देते हुए, अ, सुप्रीम कोर्ट ने, जो दिल्ली का हाई कोर्ट है, उसने ये कहा कि जो सेक्शन 15 है of the unlawful activity prevention act, the Delhi high court laid some important principles upon the imposition of section 15, 17 and 18। और, अ, ये कहा गया कि सेक्शन 15, 17, 18 को अगर लगाना है, जो यूएपीए का सेक्शन 15, अ, 17 और 18 है, तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हैं, उसी आधार पे आप लगा सकते हैं।
तो 15, 17, 18 देखते हैं। तो सेक्शन 15 ये बोलता है कि आपका कौन सा ऑफेंस जो होगा वो टेररिस्ट एक्ट की कैटेगरी में आएगा। आप क्या ऑफेंस करेंगे तो वो टेररिस्ट एक्ट की कैटेगरी में आएगा, ये बोलता है सेक्शन 15। और सेक्शन 17 बात करता है कि अगर आप कोई भी टेररिस्ट एक्ट के लिए आप फंड रेस कर रहे हैं तो उसकी पनिशमेंट सेक्शन 17 में है। सेक्शन 18 यह है punishment for conspiracy to commit a terrorist act और any act preparatory to commit terrorist act. Means कोई भी ऑफेंस जो कि मीन्स एक टेररिस्ट एक्ट करने के लिए किया जा रहा है, कोई भी आपका जो फंडिंग या कुछ भी है, तो वो आप एक टेररिस्ट एक्ट को अंजाम देने के लिए आप जो ऑफेंस कर रहे हैं तो वो सेक्शन 18 में आता है। अब देखिए इसमें कोर्ट के द्वारा ये कहा गया, दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा, कि terrorist act should not be use lightly as to trivialise them. ठीक है, तो इस जो टेररिस्ट एक्ट है उसको ऐसे नहीं है किसी भी लगा दे, कोई ऐसा नहीं है, कोई मान लीजिए अगर सरकार के कुछ विरोध में कुछ कह रहा है तो ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर भी आप जो है टेररिस्ट एक्ट लगा के उसको यूएपीए के अंदर जो है बंद कर देंगे। Terrorist activity is what which travels beyond the capacity of law. Terrorist activity वो होती है जो लॉ के कैपेसिटी के बाहर हो, enforcement agency to deal with the under ordinary penal law. और मीन्स ऐसे एक्टिविटी की नॉर्मल हम आईपीसी सीआरपीसी से उसको डील ना कर सकें। ठीक है, तो ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था in the case of Hitendra Vishnu Thakur के केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था। तो उसी को दिल्ली हाई कोर्ट ने जो है दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस के जजमेंट में दोबारा से डिफाइन किया, इस चीज़ को बताया। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching.